Hello friends, welcome to Exam Orbit. तो आज के इस वीडियो में 17 जनवरी का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर देखेंगे। इसका पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन से और हमारे टेलीग्राम से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज का करंट अफेयर शुरू करेंगे, उससे पहले फटाफट पिछले करंट अफेयर का रिवीजन कर लीजिए और वीडियो के लास्ट में करंट अफेयर से दो क्विज लगाऊंगा, उसका आंसर आपको नीचे कमेंट करके बताना है। चलिए देखते हैं। पहला क्वेश्चन, फिच रेटिंग्स ने चालू वित्त वर्ष 2020-21 के लिए भारत की विकास दर यानी जीडीपी ग्रोथ रेट कितना रहने का अनुमान लगाया है? माइनस में 9.4 प्रतिशत। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के अध्यक्ष पद से किसने इस्तीफा दे दिया है? दुष्यंत दवे ने। 15 जनवरी 2021 को कौन सा भारतीय सेना दिवस मनाया गया? तिहत्तरवां दिवस मनाया गया। तो ध्यान रखिए, भारतीय सेना दिवस हर साल 15 जनवरी को मनाया जाता है। टफ्ट यूनिवर्सिटी, फ्लेचर स्कूल और मास्टर कार्ड द्वारा तैयार डिजिटल एवोल्यूशन स्कोर कार्ड के ब्रेकआउट इकोनॉमीज में भारत किस स्थान पर है? इसमें भारत चौथे स्थान पर है। पहले स्थान पर है चीन। भारत की नई विदेश व्यापार नीति 1 अप्रैल 2021 से कितनी अवधि के लिए लागू की जाएगी? पाँच वर्षों के लिए, 2021 से 2026 तक के लिए। केंद्रीय कैबिनेट ने किस देश के साथ उपग्रह, रडार, भूकंप और मौसम संबंधी जैसे क्षेत्रों में किए गए वैज्ञानिक और तकनीकी सहयोग पर समझौते को मंजूरी दे दी है? ये समझौता किया गया है भारत और यूनाइटेड अरब अमीरात के बीच में। डीआरडीओ यानी defence research and development organisation और भारतीय सेना द्वारा संयुक्त रूप से विकसित भारत की पहली स्वदेशी नाइन एम एम मशीन पिस्टल का क्या नाम है? इसका नाम है अस्मी। अमेरिकी टेक्नोलॉजी कंपनी इंटेल के नए सीईओ कौन बने हैं? पैट गेलसिंजर बने हैं। ये अगले महीने 15 फरवरी को पदभार ग्रहण करेंगे। आरबीआई ने ऑनलाइन ऋण के धोखाधड़ी के मुद्दे को विनियमित करने के लिए किसकी अध्यक्षता में छह सदस्यीय समिति का गठन किया है? जयंत कुमार दास की अध्यक्षता में। टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स के अनुसार 2020 में सबसे ज़्यादा ट्रैफिक वाला शहर निम्न में से कौन सा रहा? मॉस्को, जो कि रूस की कैपिटल है, और इसी में दूसरे स्थान पर भारत का ही शहर है मुंबई। हाल ही में तेलंगाना में कानूमा त्यौहार मनाया गया। ये त्यौहार किससे संबंधित है? तो मवेशियों से संबंधित है कानूमा त्यौहार, जो कि तेलंगाना में मनाया जाता है। निम्न में से किस भारतीय भौतिक विज्ञानी और पद्मश्री विजेता को फ्रेंच ऑर्डर ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया है हाल ही में? रोहिणी गोडबोले को। हाल ही में लॉन्च पुस्तक the population myth Islam family planning and politics in India के लेखक कौन है? इसके लेखक हैं एस वाई कुरैशी। ये भारत के पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त हैं। अब चलिए आज का करंट अफेयर देखते हैं। पहला क्वेश्चन, 2021 के लिए संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद के नए अध्यक्ष नियुक्त हुए हैं नजहत शमीम खान। ये किस देश के हैं? ये फिजी के हैं और ये फिजी के संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद में राजदूत हैं। 2020 में ये उपाध्यक्ष रह चुके हैं, अब इन्हें अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। इनका कार्यकाल एक साल का होगा।
और इनसे पहले कौन अध्यक्ष थे? एलिजाबेथ टिकी फिसलबर्गर। तो एलिजाबेथ टिकी फिसलबर्गर की जगह नजहत शमीम खान को संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार परिषद, इसे इंग्लिश में बोलते हैं, यानी यूएनएचआरसी का फुल फॉर्म होगा United Nations Human Rights Council. गठन हुआ था 15 मार्च 2006 में, मुख्यालय जिनेवा में है। सदस्य देशों की संख्या है सैंतालीस। अगला क्वेश्चन है, दूरसंचार उपकरण और सेवा निर्यात संवर्धन परिषद ने किसे अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो दूरसंचार उपकरण और सेवा निर्यात संवर्धन परिषद के नए अध्यक्ष बने हैं संदीप अग्रवाल। ऑप्शन ए सही उत्तर है। इन्हें श्यामल घोष की जगह नियुक्त किया गया है। वहीं संदीप अग्रवाल जो हैं ये दिल्ली स्थित पैरामाउंट कम्युनिकेशंस के प्रबंध निदेशक हैं। इन्हें दूरसंचार उपकरण और सेवा निर्यात संवर्धन परिषद यानी टीईपीसी का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। टीईपीसी जो है ये एक स्वतंत्र निकाय है जिसे भारत सरकार ने दूरसंचार उपकरणों और सेवाओं के निर्यात के बढ़ावा देने के लिए स्थापित किया है। इंग्लिश में इसका फुल फॉर्म होता है telecom equipment and services export promotion council. इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। अमेरिकी नवनिर्वाचित राष्ट्रपति जो बाइडन की पत्नी जिल बाइडन के डिजिटल निदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? तो एक भारतीय अमेरिकी हैं, उन्हें जिल बाइडन का डिजिटल निदेशक नियुक्त किया गया है। उनका नाम है गरिमा वर्मा। ऑप्शन डी सही उत्तर है। तो भारत में जन्मी है और अमेरिका में जाकर बसी हुई हैं, तो इन्हें भारतीय अमेरिकी कहा जाएगा। इन्हें जो बाइडन की पत्नी जिल बाइडन का डिजिटल निदेशक नियुक्त किया गया है। तो हाल ही फिलहाल में अमेरिका में बहुत सारे भारतीय मूल के व्यक्तियों को ऊंचे ऊंचे पदों पर नियुक्त किया गया है, जैसे कि माला अडिगा को जिल बाइडन का नीति निदेशक बनाया गया है, वहीं गरिमा वर्मा डिजिटल निदेशक बनी है। और जो ऑप्शन बी नंबर पे है डॉक्टर राज अय्यर, इन्हें मुख्य सूचना अधिकारी बनाया गया है अमेरिका का। वनीता गुप्ता जो ऑप्शन सी नंबर पे हैं, यह अमेरिका के एसोसिएट अटॉर्नी जनरल के रूप में नियुक्त हुई हैं। एक और भारतीय अमेरिकी हैं, हाल ही में मैंने आप सभी को बताया था, सबरीना सिंह, उन्हें व्हाइट हाउस में उप प्रेस सचिव बनाया गया है। वहीं डॉक्टर विवेक मूर्ति, ये भी भारतीय मूल के अमेरिकी नागरिक हैं, इन्हें अमेरिका का सर्वोच्च चिकित्सा अधिकारी होता है सर्जन जनरल, तो डॉक्टर विवेक मूर्ति को सर्जन जनरल बनाया गया है। अमेरिका की बात करें तो इसकी कैपिटल है वाशिंगटन डीसी। वाशिंगटन डीसी में तीन प्रमुख संगठन का मुख्यालय है, NASA, World Bank, International Monetary Fund, इन तीनों का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। और अमेरिका और कनाडा के बीच में सीमा रेखा है सीधी सी, उनचासवीं समानांतर रेखा अमेरिका और कनाडा को अलग करती है। जो बाइडन अमेरिका के छियालीसवें राष्ट्रपति होंगे, उपराष्ट्रपति होंगी कमला हैरिस जो कि भारतीय मूल की हैं और प्रथम अश्वेत हैं जो कि अमेरिका के इतिहास में पहली उपराष्ट्रपति बनेंगी। ठीक है, वहाँ की संसद का नाम है कांग्रेस और मुद्रा का नाम है डॉलर।
भारतीय इतिहास में ये कौन सा मौका होगा जब 2021 के गणतंत्र दिवस के आयोजन के लिए कोई भी विदेशी प्रमुख मुख्य अतिथि नहीं होगा? और इस तरह से ये भारतीय इतिहास में चौथी बार हो रहा है। ठीक है कि 2021 के गणतंत्र दिवस के लिए जो आयोजन किया जाएगा दिल्ली में, उसमें कोई भी विदेशी प्रमुख जो है मुख्य अतिथि नहीं होगा। ब्रिटेन के प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन, मुख्य अतिथि के रूप में उन्हें आमंत्रित किया गया था, उन्होंने एक्सेप्ट कर भी लिया था, लेकिन हाल ही में उन्होंने अपना दौरा रद्द कर दिया है। उसके बाद काफ़ी समाचारों में देखा गया कि सूरीनाम के राष्ट्रपति चंद्रिका प्रसाद संतोखी मुख्य अतिथि होंगे, लेकिन ऐसा भी नहीं हुआ। हालांकि चंद्रिका प्रसाद संतोखी जो हैं इस साल के प्रवासी भारतीय दिवस के मुख्य अतिथि थे। अब यहाँ पे कुछ और इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं, ध्यान रखिए। पिछले साल यानी 2020 में गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि थे ब्राज़ील के राष्ट्रपति जेयर बोल्सोनारो। वहीं पिछली बार 1966 के गणतंत्र दिवस पर कोई भी मुख्य अतिथि नहीं था। 2021 से पहले तीन बार उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ तिरपन और 1966 में कोई भी मुख्य अतिथि नहीं था। डेट याद रखिएगा। वहीं आपको बता दें कि इंडोनेशिया के तत्कालीन राष्ट्रपति सुकर्णो 1950 में गणतंत्र दिवस की शोभा बढ़ाने वाले पहले मुख्य अतिथि थे। चलिए अगला क्वेश्चन है, हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह द्वारा अनावरण किए गए भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित ड्राइवरलेस मेट्रो कार का निर्माण किसने किया है? तो जहां पे पहली स्वदेशी रूप से विकसित का नाम आ जाए आपको रट जाना है, याद रखना है। तो इस मेट्रो कार का निर्माण किया है भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड ने। ऑप्शन ए सही उत्तर है। और हाल ही में इसका अनावरण किसने किया है? केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने। आपको बता दें कि भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड की बेंगलुरु स्थित विनिर्माण संयंत्र में इस मेट्रो कार को बनाया गया है एमएमआरडीए के लिए, यानी Mumbai metropolitan region development authority के लिए इस मेट्रो कार को बनाया गया है। और इस तरह से भारत के पहले स्वदेशी रूप से विकसित ड्राइवरलेस मेट्रो कार है। बताते चलें कि 2020 के दिसंबर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली मेट्रो की मैजेंटा लाइन पर भारत की पहली ड्राइवरलेस ट्रेन का उद्घाटन किया था। तो भारत की पहली ड्राइवरलेस ट्रेन थी जिसे विदेश के सहयोग से बनाया गया है और ये भारत की पहली स्वदेशी रूप से विकसित ड्राइवरलेस मेट्रो कार है। ठीक है, इसे बनाया भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड ने। इसकी स्थापना हुई थी 1964 में। मुख्यालय बेंगलुरु में है। वर्तमान में बीएमएल यानी भारत अर्थ मूवर्स लिमिटेड के सीएमडी हैं डीके होटा। 15 जनवरी 2021 को पांचवें प्रारंभ स्टार्टअप इंडिया इंटरनेशनल समिट का उद्घाटन किसने किया? तो 15 जनवरी को इस सम्मेलन का उद्घाटन किए केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल। ऑप्शन बी सही उत्तर है। और इस सम्मेलन में बिम्स्टेक के सदस्य देशों के प्रतिनिधियों ने हिस्सा लिया था। बिम्स्टेक के बारे में जानेंगे, उससे पहले इस सम्मेलन का उद्देश्य जानिए। दुनिया भर के स्टार्टअप और युवा सोच को एक साथ लाना, नवाचार और आविष्कार का बढ़ावा देना इस सम्मेलन का मुख्य उद्देश्य था।
और BIMSTEC, B I M S T E C, BIMSTEC होता है, इसका फुल फॉर्म होता है Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation. इसका सचिवालय बांग्लादेश की कैपिटल ढाका में है और इसके सात सदस्य देश हैं, इसमें भारत भी है। ठीक है, तो इस तरह से इस सम्मेलन का पांचवा संस्करण था। पहली बार यह सम्मेलन का आयोजन 2016 में किया गया था। पीयूष गोयल के पास कौन-कौन सा मंत्रालय है? इनके पास तीन मंत्रालय हैं, रेल मंत्रालय, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय और उपभोक्ता मामले एवं खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय। ध्यान रखिए, पिछले किसी वीडियो में मैंने मिस्टेक से बता दिया था कि पीयूष गोयल के पास कोयला मंत्रालय है, इसे आप एडिट कर लीजिए। कोयला मंत्रालय और संसदीय मंत्रालय, साथ साथ में खान मंत्रालय, ये तीनों मंत्रालय प्रहलाद जोशी के पास हैं। ऑप्शन ए नंबर पे जो है उनके पास है। एस जयशंकर हैं, ये विदेश मंत्री हैं। नितिन गडकरी के पास भी दो मंत्रालय हैं, सड़क एवं परिवहन मंत्रालय और सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम मंत्रालय। हाल ही में वेद मेहता का निधन हो गया। वे एक प्रसिद्ध डैश थे। वेद मेहता ये बहुत ही प्रसिद्ध उपन्यासकार थे, इनका हाल ही में निधन हो गया है। बता दें कि इन्होंने अपने बचपन में ही आंखों की रोशनी खो दी थी, फिर भी ये उपन्यासकार थे और बीसवीं सदी के दिग्गज लेखकों में से ये एक थे। इनका जन्म लाहौर में हुआ था, बाद में अमेरिका में जाकर बस गए थे और ये लंबे समय तक the new yorker के लेखक रहे थे। The new yorker जो है अमेरिका की वीकली मैगजीन है, उसके ये लेखक रहे थे। अपने सभी ऑफिसेज को पेपरलेस कर डिजिटल बनाने के लिए किस मंत्रालय ने स्कॉच चैलेंजर पुरस्कार 2021 जीता है? स्कॉच चैलेंजर पुरस्कार 2021 जीता है केंद्रीय जनजातीय मामलों के मंत्रालय ने। और इस तरह से इस मंत्रालय ने लगातार दूसरे साल स्कॉच चैलेंजर पुरस्कार जीता है। तो ऑप्शन डी सही उत्तर है। तो ई गवर्नेंस में शानदार प्रदर्शन के लिए इस बार भी इस मंत्रालय को ये पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, जनजातीय मामलों के मंत्री हैं अर्जुन मुंडा, उन्होंने इस पुरस्कार को प्राप्त किया। रसायन एवं उर्वरक मंत्री कौन है? डी वी सदानंद गौड़ा हैं। भारी उद्योग और लोक उद्यम मंत्री कौन है? प्रकाश जावड़ेकर हैं। उनके पास दो और मंत्रालय हैं, सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय और पर्यावरण मंत्रालय। कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री कौन है? डॉक्टर महेंद्र नाथ पांडे हैं। वहीं स्कॉच चैलेंजर पुरस्कार की बात करें तो स्कॉच अवार्ड्स की स्थापना 2003 में की गई थी और ये पुरस्कार ऐसे लोगों, संस्थाओं या फिर परियोजनाओं को दिया जाता है जो भारत को एक बेटर नेशन बनाने में उत्कृष्ट योगदान देते हैं। 2003 में इसकी शुरुआत की गई थी। 16 जनवरी 2021 को भारत भर में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण की शुरुआत किसने की? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 16 जनवरी को भारत भर में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण की शुरुआत की। तो ऑप्शन बी सही उत्तर है। अच्छा, देश के पहले शख्स का नाम बताइए जिसे टीका दिया गया, उनका नाम है मनीष कुमार। तो ये भी इंपॉर्टेंट हो सकता है, याद रखिएगा। मनीष कुमार जो कि 8 साल से दिल्ली के एम्स में नौकरी करते हैं, उन्हें पहली बार ये टीका दिया गया, यानी देश के पहले शख्स बन गए हैं मनीष कुमार, ठीक है। और उनके बाद से एम्स के निदेशक रणदीप गुलेरिया और भारतीय टीकाकरण कमेटी के चीफ और नीति आयोग के सदस्य वी के पॉल जैसे व्यक्तियों को भी टीका दिया गया। तो पहले चरण में ऐसे व्यक्तियों को टीका लगाया जा रहा है जो कि स्वास्थ्य क्षेत्र से जुड़े हुए हैं और फ्रंट लाइन वर्कर्स हैं। तो पहले चरण में 30 करोड़ लोगों को टीका लगाया जाएगा और दूसरे चरण में भी 30 करोड़ लोगों को टीका लगाया जाएगा। इसी तरह से धीरे-धीरे भारत के सभी लोगों को कवर किया जाएगा। तो 16 जनवरी 2021 को भारत भर में टीकाकरण की शुरुआत कर दी गई। भारत के तीनों सेनाओं में सर्विस देने वाले एकमात्र भारतीय अधिकारी कौन है जिन्हें हाल ही में सीडीएस यानी chief of defence staff Bipin Rawat ने सिल्वर साल्वर सम्मान से सम्मानित किया है? तो इस तरह के भारत के पहले ऐसे व्यक्ति हैं जो कि तीनों सेनाओं में सर्विस दी है, उनका नाम है पृथ्वीपाल सिंह। ऑप्शन सी सही उत्तर है। तो हाल ही में इन्हें सिल्वर साल्वर सम्मान से सम्मानित किया गया है। किसने सम्मानित किया है? Chief of defence staff Bipin Rawat ने। Prithvipal Singh second world war और 1965 के भारत पाक युद्ध में भी शामिल रहे हैं। तो हाल ही में 14 जनवरी को वीर दिवस मनाया गया, इसी दिवस के अवसर पर इन्हें यह सम्मान प्रदान किया गया। ध्यान रखिए, बिपिन रावत जो हैं ये भारत के प्रथम चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं। तो ये था हमारा आज का करंट अफेयर। वीडियो पसंद आया है तो लाइक और शेयर जरूर करना। अब पिछले क्विज का आंसर जानिए। पहला क्वेश्चन था, अखिल भारतीय शतरंज संघ के नए अध्यक्ष कौन बने हैं? तो इसका सही उत्तर था ऑप्शन ए संजय कपूर। दूसरा क्वेश्चन था, पंकज मिथल किस हाईकोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं? तो ये जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं। तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी था। अब चलिए आज का पहला क्विज है, निम्न में से किसे नया deputy chief of army staff के रूप में नियुक्त किया गया है? दूसरा क्वेश्चन है, निम्न में से किस भारतीय को एशिया प्रशांत क्षेत्र के लिए गूगल क्लाउड का प्रमुख नियुक्त किया गया है? दोनों क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट में बताइए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।